Hello दोस्तों, नमस्कार। Veda Classes पर आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, UPPCS 2024 के एग्ज़ाम फॉर्म शुरू हो चुके हैं, आवेदन फॉर्म चल रहे हैं और इसकी प्रीलिम्स की एग्ज़ाम 24 मार्च 2024 को एक्सपेक्टेड रखी गई है। 24 मार्च 2024 को इसका प्रीलिम्स होना तय किया गया है। लेकिन यदि आपके सामने एक बड़ा क्वेश्चन मार्क आ रहा है कि UPPSC 2024 की प्रिपरेशन स्ट्रेटजी क्या होनी चाहिए या इसकी तैयारी हम कैसे करें, तो आपके लिए ही यह वीडियो बनाया गया है और आप सही जगह पर पहुंचे हैं। आज इस सेशन में हम बात करने वाले हैं कि UPPCS 2024 की हम तैयारी कैसे करेंगे। हम इस सेशन में पूरी की पूरी स्ट्रेटजी के ऊपर बात करने वाले हैं, किस स्ट्रेटजी के तहत हम पूरा का पूरा सिलेबस कवर कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं दोस्तों क्या इसकी स्ट्रेटजी होनी चाहिए। लेकिन आगे चलने से पहले यदि आप चैनल पर पहली बार विजिट करें तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन पर क्लिक करें, जिससे कि आपको आने आगे आने वाली सभी तरह की क्लासेस और एग्जाम नोटिस या एग्जाम से संबंधित करियर टिप्स से संबंधित जो भी अपडेट्स हों वो आपको मिल सकें। तो यहाँ पर सबसे पहला हमारा जो पहला स्टेज होता है, इसको जो स्ट्रेटजी है उसको कुछ स्टेज में हमने बांट के रखा है। तो जो पहला स्टेज होगा वह होगा UPPCS परीक्षा को समझें। UPPCS परीक्षा को समझने से अर्थ ये है कि आप UPPCS के परीक्षा पाठ्यक्रम को समझें, यानी कि जो आपका एग्ज़ाम होगा प्री का, मेंस का, आप उसके सिलेबस को पूरी तरह से समझें, उसका परीक्षा पैटर्न यानी कि एग्ज़ाम पैटर्न समझें कि प्रीलिम्स में किस तरह के एग्ज़ाम्स, प्रीलिम्स एग्ज़ाम में किस तरह के क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं, मेंस एग्ज़ाम में किस तरह के क्वेश्चंस आपसे पूछे जाते हैं और उसी के आधार पर आगे किस तरह के क्वेश्चंस आपसे पूछे जा सकते हैं। परीक्षा की समय रेखा यानी कि जो आपका टाइम ड्यूरेशन होता है, साथ ही साथ में पात्रता मानदंड, तो ये आपका पहला स्टेज है। उसके बाद जब आप परीक्षा पाठ्यक्रम और परीक्षा पैटर्न देखेंगे तो उसके बाद आपको ये जानना होगा कि इस परीक्षा में किस तरह के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं या क्या पूछा जाता है। तो परीक्षा में वास्तव में क्या पूछा जाता है ये जानने के लिए आपको पिछले सालों के पेपर को देखना होगा। जो भी प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस हैं आप उनको ज़रूर सॉल्व करें, चाहे वो प्रीलिम्स के क्वेश्चंस हों या मेंस के क्वेश्चन हो, सी सेट के क्वेश्चन हो या किसी भी लेवल के क्वेश्चन हो, आप पीसीएस के पुराने पेपर्स को सॉल्व करें। उससे आपको ये आइडिया मिलता है UPPCS में किस लेवल के क्वेश्चंस, किस नेचर के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और यह चीज़ें आपको केवल प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस से ही मिल सकती हैं। इसके बाद पूछे गए प्रश्नों के पैटर्न, विषयों के वेटेज को समझने के लिए भी जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है उनका अध्ययन करना चाहिए। प्रश्नों के पैटर्न का आ, मतलब ये है किस तरह के प्रश्न पूछे जा रहे हैं, यानी कि ऑब्जेक्टिव पूछे जा रहे हैं या कथन तर्क वाले पूछे जा रहे हैं या उनमें से घुमावदार प्रश्न पूछे जा रहे हैं, काफ़ी डीपली पूछे जा रहे हैं या मीडियम या हार्ड इजी, किस तरह के क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं वो चीज़ समझनी होगी। साथ ही साथ में हमें जो विषयों के वेटेज होते हैं, सारे सब्जेक्ट होते हैं तो किस सब्जेक्ट का वेटेज ज़्यादा होता है या किसी पर्टिकुलर सब्जेक्ट से कहाँ पर या किस टॉपिक से संबंधित, किसी पर्टिकुलर सब्जेक्ट के किस पर्टिकुलर चैप्टर से संबंधित ज़्यादातर क्वेश्चंस पिक किए जा रहे हैं, ये बातें हमें समझनी होगी। तो इससे हम एक तरह से यूपीपीएससी के जो इनिशियल स्टेज होता है उसको हम समझ सकते हैं या समझने का काम हमारा पूरा होता है। उसके बाद स्टेज टू में आते हैं। तो परीक्षा पैटर्न को समझने के बाद या यूपीपीसीएस एग्जाम को समझने के बाद स्टेज टू में आता है कि आप इस एग्ज़ाम के लिए खुद को तैयार करें, सेल्फ प्रिपेयर करें, अपने आप को इस एग्ज़ाम को तैयार करें। अपने आप को कैसे तैयार कर सकते हैं आप इसके लिए, इस एग्ज़ाम की तैयारी शुरू करने से पहले आप अपने आप को फिजिकली और मेंटली दोनों ही तरीके से आपको स्ट्रांग होना होगा, ठीक है। यानी कि कंसिस्टेंसी मेन कंसिस्टेंसी इसमें मेन रोल प्ले करती है। जैसे कि मानसिक और शारीरिक रूप से, यानी कि मेंटली और फिजिकली रूप से आप इसमें तैयार होने का मतलब ये बताया जा रहा है कि आपके पास कंसिस्टेंसी होनी चाहिए, आपको लगातार मेहनत करने की आदत होनी चाहिए। आठ से दस घंटे आप सिटिंग प्लान बना सकते हैं, उसमें आठ से दस घंटे का सिटिंग प्लान आपके पास होना चाहिए। आप पढ़ाई से बोर नहीं होने चाहिए, जिसके लिए आपको शारीरिक और मानसिक रूप दोनों ही तरीके से मजबूत होने चाहिए। शारीरिक रूप से कई विद्यार्थी कमज़ोर होते हैं जो कि काफ़ी ज़्यादा देर तक सिटिंग नहीं कर पाते हैं, कभी उनको किसी भी तरह का पेन हो सकता है, ये तमाम तरह की बातें होती हैं। मानसिक स्थिति में वो ज़्यादा देर तक दिमाग को अपने उलझा नहीं सकते हैं या दिमाग का उनका जो माइंड होता है वो चीज़ों को कैच नहीं कर पाता है। तो सबसे पहले आपकी मानसिक स्थिति काफ़ी मजबूत होनी चाहिए, क्योंकि जो पीसीएस एग्ज़ाम होता है एक कह सकते हैं कि प्रतिष्ठित पद मिलते हैं इससे, जो आपके राज्य सेवा से होते हैं, काफ़ी प्रतिष्ठित और अच्छे पद मिलते हैं, मान सम्मान वाले पद मिलते हैं, जिसके लिए आपको एक तरह से तनाव से गुजरना होता है और उसके लिए आपको एक तरह से त्याग परिश्रम करना होता है, तो जिसके लिए आपको मानसिक और शारीरिक रूप से तैयार रहना होगा। दूसरी बात इसमें है कि अपने आप को तैयार करने के साथ ही साथ में आप अपनी रणनीति की योजना बनाएं, यानी कि जो आपकी प्रिपरेशन किस तरह से होगी आप उसका टाइम टेबल सेट करें कि, कि आप टाइम टेबल अपने परीक्षा पैटर्न के अकॉर्डिंग और अपने सिलेबस के अकॉर्डिंग अपने आप को सेट करें। दूसरी बात यह है कि सेल्फ स्टडी के लिए ज़्यादा से ज़्यादा सेल्फ डिसिप्लिन्ड और सेल्फ मोटिवेटेड रहें। सेल्फ स्टडी चाहे आप पूरी की पूरी तैयारी अपने से कर रहे हों या यदि आप किसी कोचिंग, चाहे ऑफलाइन कोचिंग हो या ऑनलाइन कोचिंग हो, यदि आप उन कोचिंग्स का सहारा ले रहे हैं तब भी आपको सेल्फ स्टडी कंपलसरी है। बिना सेल्फ स्टडी के आप इस एग्ज़ाम को क्रैक नहीं कर सकते हैं। क्रैक करना बहुत मुश्किल होता है, नामुमकिन सा होता है, क्योंकि आपको जो कोचिंग या जो भी टीचर्स होते हैं, चाहे वो कोचिंग हो, ऑनलाइन हो, ऑफलाइन हो, एक तरह से वो मेंटर्स, मेंटर्स होते हैं आपके। मेंटरशिप प्रोग्राम की तरह चलाया जाता है, जहां पर आपको गाइड किया जाता है या आपको रास्ता दिखाया जाता है। आपको उन चीज़ों को पढ़ना होगा और दोबारा से उनको घर पर आकर रिवीजन करना होगा। तो आपको अपनी कोचिंग के क्लासेस से ज़्यादा सेल्फ स्टडी पर भी फोकस करना होगा, जिसके लिए आपको डिसिप्लिन रहना होगा, यानी कि आपका टाइम टेबल फिक्स होना चाहिए कि आपको इतने घंटे पढ़ना है और आपका जो टारगेट हो डेली टारगेट, वीकली टारगेट या मंथली टारगेट, वह आपका पूरा होना चाहिए। साथ ही साथ में रिवीजन भी चलना, चलते रहना चाहिए। और आप इस एग्ज़ाम के लिए सेल्फ मोटिवेटेड होने चाहिए, यानी कि आपको अपने अंदर से ही इसके लिए मोटिवेशन आना चाहिए कि आपको ये एग्ज़ाम क्रैक करना है या आपको ये काम करना ही करना है। कहीं बाहरी मोटिवेशन की आपको इसमें आवश्यकता बिल्कुल नहीं होनी चाहिए, ठीक है। और इसकी तैयारी के लिए आप इसकी तैयारी बेसिक लेवल से शुरू कर सकते हैं और बेसिक लेवल से शुरू करते हुए आप हायर लेवल तक तक जा सकते हैं। बेसिक लेवल से शुरू करने का मतलब ये है कि आप इसके लिए अपनी एन सी ई आर टीज़ की जो बुक्स होती हैं, एन सी ई आर टी के बुक्स को आप प्रेफर कर सकते हैं बेसिक लेवल की तैयारी के लिए, और उसके बाद आप हायर लेवल तक जा सकते हैं, यानी कि स्टैंडर्ड बुक्स भी आप बाद में पढ़ सकते हैं। इसके बाद आता है तीसरा स्टेज। तीसरा स्टेज में आता है परीक्षा पैटर्न को समझें। तो परीक्षा पैटर्न को कैसे समझें, या इसमें क्या-क्या चरण होते हैं, या कैसे हमारा फाइनल सिलेक्शन होता है, किस तरह के एग्जाम्स होते हैं, ये सारे उसका नेचर आपको समझना होगा। तो जो सिलेबस होते हैं, जैसे प्रीलिम्स का सिलेबस, मेंस का सिलेबस और इंटरव्यू, तो प्रीलिम्स के सिलेबस, मेंस के सिलेबस को हमने एक अलग सेशन में डिकोड किया हुआ है। पार्ट वन में प्रीलिम्स का है, पार्ट टू में मेंस का दिया गया है, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, आप वहाँ से उनको भी देख सकते हैं। तो सबसे पहले जो परीक्षा पैटर्न को समझने का मतलब है कि इस परीक्षा में आपको तीन स्टेज को पार करना होता है। पहला प्रीलिम्स होता है जो इम्पोर्टेंट होता है। भले ही प्रीलिम्स के मार्क्स आपके फाइनल सिलेक्शन में नहीं ऐड होते हों, लेकिन प्रीलिम्स भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है। इंपॉर्टेंट इसलिए होता है क्योंकि बिना प्रीलिम्स को क्रैक किए आप मेंस में नहीं जा सकते हैं। इसलिए जब आप तैयारी करें तो आपका टारगेट ये होना चाहिए कि आप प्रीलिम्स कम मेंस, प्रीलिम्स और मेंस दोनों की तैयारी साथ-साथ कर रहे हों, ठीक है। उसके बाद क्योंकि जो मेंस आता है तो प्रीलिम्स के बाद जो प्रीलिम्स एग्ज़ाम होता है उसके बाद जब मेंस एग्ज़ाम होता है तो इतना ज़्यादा टाइम आपके पास नहीं रहता है कि आप पहले साल भर छः महीने आठ महीने केवल प्रीलिम्स करें और उसके बाद चार से पाँच महीने में या तीन से चार महीने में आप मेंस एग्ज़ाम की तैयारी कर लें, ऐसा पॉसिबल नहीं होता है। इसलिए प्रीलिम्स कम मेंस आपको तैयारी करना चाहिए। उसके बाद साक्षात्कार जो इंटरव्यू होता है, तो इंटरव्यू उनके लिए होता है जो मेंस परीक्षा में क्वालिफाई करते हैं। तो जो इंटरव्यू होगा उसका क्या उद्देश्य होता है, उसका आपका एकेडमिक बैकग्राउंड जानना या आप किसी यूनिवर्सिटी के गोल्ड मेडलिस्ट रहे हैं, इन सब चीज़ों से ज़्यादा आपको प्रभाव पड़ता है आपकी पर्सनालिटी पे, और आप किस पोस्ट के लिए ज़्यादा उपयुक्त हैं या किस पोस्ट के लिए आप ज़्यादातर वहाँ पर सेटिस्फाई करेंगे, किस पोस्ट पर आप ज़्यादा सेटिस्फाई करेंगे, ये चीज़ें इंटरव्यू में देखी जाती हैं। उम्मीदवारों का जो चयन होता है यानी कि जो सिलेक्शन होता है वह मेंस एग्ज़ाम और इंटरव्यू के आधार पर किया जाता है। इसके बाद जो चौथा स्टेज है, चौथे स्टेज में आता है यूपीपीसीएस परीक्षा के सिलेबस को जाने। तो यूपीपीसीएस का जो सिलेबस होता है उसमें प्रीलिम्स और मेंस दो अलग-अलग एग्जाम्स होते हैं और दोनों की ही सिलेबस लगभग लगभग अलग होते हैं।
इसलिए मैंने कहा था कि जो मेन, प्रीलिम्स और मेंस के जो सिलेबस हैं उनको डिकोड किया गया है, आप उनको देख सकते हैं, अलग-अलग सेशन में उनको डिकोड किया गया है। इसके बाद सबसे पहली बात, हमें प्रीलिम्स पर फोकस करना होगा। प्रीलिम्स पर फोकस इसलिए करना होगा क्योंकि आपको मैंने अभी जस्ट बताया कि प्रीलिम्स ही आपका एक ऐसा रास्ता होता है जिसके माध्यम से आप मेंस और उसके बाद इंटरव्यू तक पहुंच सकते हैं। तो प्रीलिम्स के जो प्रीलिम्स का जो पैटर्न होता है उसमें दो एग्ज़ाम होते हैं, आपका जनरल स्टडीज़ का और सेकंड होता है सी सेट का। लेकिन जो आपको मेंस तक जाने के लिए जो मेरिट बनाई जाती है वह केवल जनरल स्टडीज़ यानी कि पेपर वन का बनाया जाता है, जबकि सी सेट आपका क्वालिफाइंग रहता है। तो जो आपका प्रीलिम्स होता है वह एक तरह का एमसीक्यू टाइप होता है, इसलिए उसमें आपको कॉन्सेप्ट भी बहुत ज़्यादा क्लियर होने चाहिए, क्योंकि थोड़ा सा भी मिस्टेक और आपका आंसर गलत, आंसर गलत होने के साथ साथ निगेटिव मार्किंग भी इसमें रखी जाती है। तो इसलिए आपको सामान्य अध्ययन पर भी फोकस करना होगा। सामान्य अध्ययन के साथ साथ बाकी चीज़ें जो history, polity, geography, economy, science, technology, current affairs, ये सारी चीज़ें कैसे पढ़नी है, कहाँ से पढ़नी है, वो सारी चीज़ें आपको सिलेबस में डिकोड की गई हैं। दूसरी बात आती है सी सेट का। जो सी सेट होता है तो सी सेट एक तरह का क्वालिफाइंग होता है जिसमें सभी कैंडिडेट्स को 33% मार्क्स कंपलसरी किए गए हैं। उसके बाद जो मेंस का आपका सिलेबस है तो मेंस में काफ़ी डिस्क्रिप्टिव जो एग्ज़ाम होता है आपका, उसका काफ़ी ब्रॉड सिलेबस होता है, काफ़ी बड़ा सिलेबस होता है मेंस का। तो उसको भी आपको समझना ज़रूरी होता है कि जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पेपर होते हैं उनको देखकर ये अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि किस तरह के, किस नेचर के क्वेश्चंस यहाँ पर पूछे जाते हैं। इसके बाद अगला स्टेज होता है अपनी ताकत और कमजोरियों को जानें। अपनी ताकत और कमजोरियों को जानने का मतलब ये है कि अपने सब्जेक्ट्स की ताकत और कमजोरियों को जानें कि आप किस सब्जेक्ट में बेहतर हैं, किस सब्जेक्ट में आप वीक हैं, कहाँ पर आपका परफॉर्मेंस अच्छा चल रहा है, कहाँ पर आपका परफॉर्मेंस वीक चल रहा है। और ये सारी चीज़ें आप अपनी सब्जेक्ट्स के अकॉर्डिंग उसकी पहचान करेंगे कि आप अपने सभी सब्जेक्ट्स में अपनी परफॉर्मेंस को एनालिसिस करेंगे और उसके बाद आप उस एनालिसिस के आधार पर यह पहचान पाएंगे कि आपका वीक पॉइंट क्या है या आपका स्ट्रॉन्ग पॉइंट क्या है। तो जहाँ पर भी आपको कठिनाई का सामना करना पड़ता होगा या जिन सब्जेक्ट्स में आप कठिनाई महसूस करते होंगे या जहाँ पर आपको प्रॉब्लम होती होगी, उन चीज़ों को आपको समझना ज़रूरी होगा। लेकिन यदि आप अपने से सेल्फ एनालिसिस नहीं कर पा रहे हैं, वैसे यदि आप कोशिश करें कि सेल्फ एनालिसिस कर सकें तो बहुत अच्छी बात है, क्योंकि आप एक बड़े पद पर जा रहे हैं जहां पर आपको एक बड़ी जिम्मेदारी मिलने जाते, मिलने वाली होती है। तो इसके लिए आपको सेल्फ एनालिसिस बहुत ज़रूरी होता है। सेल्फ एनालिसिस में आपको कम से कम इतना तो पता होना चाहिए कि आपका वीक पॉइंट क्या है और आपका स्ट्रॉन्ग पॉइंट क्या है। तो अपनी, अपने जो वीक और स्ट्रॉन्ग पॉइंट हैं इसके लिए आप अपने शिक्षकों से, जो आपके टीचर्स होते हैं, जो आपके मेंटर्स होते हैं, उनसे भी आप इस बारे में चर्चा कर सकते हैं, जिस पर वो आपकी परफॉर्मेंस के अकॉर्डिंग वो आपको कुछ समझाइश दे सकते हैं। लेकिन ये ध्यान रखिएगा कि आपसे ज़्यादा आपको एनालिसिस कोई और नहीं कर सकता है। क्लियर? उसके बाद जो भी आपका स्ट्रॉन्ग पॉइंट हो उस पर ध्यान दें और जो आपका वीक पॉइंट हो उसको सुधार करने पर ध्यान दें, जिससे कि आपकी जो भी कमजोरियां हैं, जो भी आपके वीक सब्जेक्ट्स हैं, उनको आप सुधार कर वापस आ सकें और एक मेन स्ट्रीम में आ सकें। इसके बाद अगला स्टेज आता है स्टडी प्लान बनाएं, यानी कि जो अभी आपका स्टडी प्लान है वह आप अपने सिलेबस के अकॉर्डिंग सबसे पहले प्रीलिम्स का सिलेबस आपको कवर करना होगा। प्रीलिम्स और मेंस दोनों की सिलेबस को आप ध्यान में रखते हुए अपना एक स्टडी प्लान बनाएंगे और उसी स्टडी प्लान के अकॉर्डिंग आप अपने सब्जेक्ट्स को कवर करते हुए चलेंगे। ठीक है, उसके बाद जो भी आपको आप में जो भी करेक्शंस करना होगा या जो भी आप मॉक टेस्ट वगैरह दे रहे हैं उनसे आप, आप धीरे धीरे सीखते चलें कि कहाँ पर आपको क्या दिक्कतें आ रही है और उसके आधार पर डे बाय डे आप टारगेट रखें कि आपको एक दिन में कितना पढ़ना है। लेकिन इतना भी बड़ा टारगेट ना रखें आप कि आपको उसको पूरा करने में ही एक हफ्ते में ही आपका दम निकल जाए। एक हफ्ते में ही दम निकलने का मतलब कि यदि आपने शुरुआत से ही पंद्रह-पंद्रह घंटे का स्टडी प्लान बना लिया तो शुरुआत से ही पंद्रह-पंद्रह घंटे का स्टडी प्लान बनाने से आप ज़्यादा दिन तक चल नहीं पाएंगे उसमें। यदि आप कंसिस्टेंसी मेंटेन करना चाहते हैं और आप एकदम शुरुआत से स्टार्ट करना चाहते हैं, आप, आपकी सिटिंग तीन घंटे चार घंटे की है तो आप उतनी ही सिटिंग बनाएं और एक हफ्ते का टारगेट रखें कि एक हफ्ते तक मैं डेली चार घंटे पढ़ूंगा। उसके बाद एक हफ्ते नेक्स्ट वीक में आप एक से दो घंटे सिटिंग प्लान बना सकते हैं और इस तरह से आप अपना सिटिंग प्लान बनाएं। तो इससे जो आपका डे बाय डे, वीकली या मंथली जो भी आपका टारगेट रहेगा आप उसको एनालिसिस कर सकते हैं और साथ ही साथ में जो आपकी प्रोग्रेस रहेगी उस पर भी आप नज़र रख सकते हैं। इसके बाद अगला प्लान आता है जो प्रीलिम्स के लिए साथ ही साथ में मेंस के लिए भी काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है, करंट अफेयर्स के साथ अपडेट रहें। तो करंट अफेयर्स के साथ अपडेट रहने के लिए जो कैंडिडेट्स बड़ी सिटीज़ में रहते हैं, किसी भी सिटी में रहते हैं, तो उनके लिए जो बड़े न्यूज़पेपर्स होते हैं जैसे the Hindu, the Indian Express, the Times of India, इस तरह के जो सिविल सर्विसेज के लिए मेन रूप से या जिसमें जो कायदे की न्यूज़ आती है जो कि आपके कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए अच्छी मानी जाती है, तो ये जो न्यूज़ होते हैं आप इनका सहारा ले सकते हैं। लेकिन जो रिमोट एरियाज़ में कैंडिडेट्स रहते हैं, दूर दराज के ग्रामीण क्षेत्रों में रहते हैं, वहाँ पर ये आपके जो the Hindu, the Indian Express, ये समाचार पत्र नहीं मिल पाते हैं, तो इसके लिए आप ऑनलाइन रिसोर्सेज का सहारा ले सकते हैं। ठीक है, ऑनलाइन रिसोर्सेज में आप इनको ऑनलाइन भी पढ़ सकते हैं इनके ऐप के माध्यम से, या कि प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो यानी कि PIB, All India Radio, AIR के माध्यम से भी आप न्यूज़ को देख सकते हैं। बहुत डिटेल फॉर्म में यहाँ पर न्यूज़ आपको मिल जाएगी। साथ ही साथ में करंट अफेयर्स के लिए एक मंथली मैगजीन लगाएं, मैक्स, मंथली मैगजीन लगाएं और बहुत ज़्यादा मैगजीन नहीं पढ़नी आपको, केवल एक मैगजीन योजना या कुरुक्षेत्र ले सकते हैं जो कि आपकी यूपीपीसीएस के लिए अच्छी मानी जाएगी। साथ ही साथ में यदि यूपीपीसीएस के लिए कोई और भी जो लोकल न्यूज़ चलती हैं या केवल उत्तर प्रदेश से संबंधित जो बातें जिस मैगजीन में आती हों आप उसको भी कवर कर सकते हैं।
इसके बाद जो आपका लास्ट आता है मॉक टेस्ट लगाएं। आप अपनी सारी तैयारियों को करने के बाद आप टॉपिक वाइज मॉक टेस्ट और फिर उसके बाद एग्ज़ाम के एक महीने पहले से आप अपना मॉक टेस्ट लगाते रहें। तो मॉक टेस्ट लगाने से आपका जो माइंडसेट होता है वह एग्ज़ाम के अकॉर्डिंग होने लगता है, जिससे कि एग्ज़ाम हॉल में जो मिस्टेक्स होती हैं कैंडिडेट से, इजी क्वेश्चन से भी गलत हो जाते हैं। कई बार ऐसा होता है कि आप कठिन क्वेश्चंस को, हार्ड क्वेश्चंस को कर ले जाते हैं, लेकिन जो इजी क्वेश्चंस होते हैं आप उनको गलत कर देते हैं और वही इजी क्वेश्चंस आपको मेरिट से बाहर कर देते हैं, रेस से बाहर कर देते हैं। तो जो आप मॉक टेस्ट लगाएंगे उनसे आपकी कंसिस्टेंसी बनेगी, जो भी आपका परीक्षा पैटर्न या माइंडसेट होगा उस परीक्षा पैटर्न के अकॉर्डिंग आपका माइंडसेट बनता जाएगा, आपका जो प्रेजेंट ऑफ माइंड होगा वो काम करने लगेगा। ये सबसे मेन बात होती है मॉक टेस्ट के लिए। मॉक टेस्ट में आप अपने को एनालिसिस करें, अपने स्कोर के आधार पर एनालिसिस करें कि किस सब्जेक्ट में आपके कम मार्क्स बन रहे हैं, किस सब्जेक्ट में आपके ज़्यादा मार्क्स बन रहे हैं। जहां पर भी आपको परेशानियां आ रही हो या जिस पॉइंट पर, जिस सब्जेक्ट में आपके स्कोर कम बन रहे हों, उस पॉइंट पर आपको ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत होगी। ठीक है, तो मॉक टेस्ट से मेनली क्या होगा, आपकी एक प्रेजेंट ऑफ माइंड, आप अपने आप को एनालिसिस कर सकते हैं, जो भी कमियां होंगी आप उसको बेहतर कर सकते हैं, साथ ही साथ में टाइम मैनेजमेंट हो सकता है। तो उम्मीद करता हूं आपको ये सेशन अच्छा लगा होगा, क्योंकि ये जो सेशन था काफ़ी शॉर्ट में बताया गया, लेकिन आपके लिए काफ़ी इफेक्टिव होगा। यदि आपने चीज़ों को अच्छे से सुना होगा तो ये सेशन आपके लिए काफ़ी इफेक्टिव रहने वाला है। और यदि सारी चीज़ें आपको याद नहीं हो पाती हैं तो आप इसको एक पेन पेपर में भी नोट कर सकते हैं, या ये जो आपको पीडीएफ है इसकी, ये पीडीएफ भी आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप से मिल जाएगी। मिलते हैं आपसे अगले सेशन में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।